Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का जीवन परिचय हिंदी में। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल बिल्कुल ना भूलें और प्लीज़ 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 अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए, परिचय। नाम जवाहरलाल मोतीलाल नेहरू। जन्म 14 नवंबर अठारह सौ नवासी। जन्मस्थान इलाहाबाद। पिता का नाम मोतीलाल नेहरू, माता स्वरूप रानी नेहरू, पत्नी कमला नेहरू। मृत्यु 27 मई 1964, नई दिल्ली। जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को इलाहाबाद में हुआ। उनके पिता मोतीलाल नेहरू एक धनी बैरिस्टर थे, जो एक कश्मीरी पंडित थे तथा स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कांग्रेस के दो बार अध्यक्ष चुने गए। उनकी माता स्वरूप रानी थुस्सू एक सुपरिचित कश्मीरी ब्राह्मण परिवार से थीं। वह मोतीलाल नेहरू की दूसरी पत्नी थी। शिक्षा। जवाहरलाल नेहरू ने अपनी स्कूली शिक्षा हैरो से और कॉलेज की शिक्षा ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज लंदन से पूरी की थी। इसके बाद उन्होंने अपने लॉ की डिग्री कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय से पूरी की। सन 1912 में पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत लौटे तथा वकालत शुरू की। मार्च 1916 में नेहरू का विवाह कमला कौल के साथ हुआ, जो दिल्ली में बसे कश्मीरी परिवार की थी। इनका राजनीतिक जीवन देख लेते हैं दोस्तों। जवाहरलाल नेहरू सन 1919 के रॉलेट एक्ट और अमृतसर के दुख भरे जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद स्वयं को रोक नहीं पाए तथा वे भी अपने पिता मोतीलाल नेहरू जी तथा अन्य नेताओं के साथ मिलकर राजनीतिक क्षेत्र में आ गए। 1926 से 1928 तक जवाहरलाल ने अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के महासचिव के रूप में सेवा की।
दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन लाहौर में आयोजित किया गया, जिसमें जवाहरलाल नेहरू तथा सुभाष चंद्र बोस जी ने पूरी राजनीतिक स्वतंत्रता की पूर्ण पूरी राजनीतिक स्वतंत्रता की मांग की, जबकि मोतीलाल नेहरू और अन्य नेताओं ने ब्रिटिश साम्राज्य के भीतर ही प्रभुत्व संपन्न राज्य का दर्जा पाने का पाने की मांग का समर्थन किया। मुद्दे को हल करने के लिए गांधी जी ने बीच का रास्ता निकाला और कहा कि ब्रिटेन को भारत के के राज्य का दर्जा देने के लिए दो साल का समय दिया जाएगा और यदि ऐसा नहीं हुआ तो कांग्रेस पूर्ण राजनीतिक स्वतंत्रता के लिए एक राष्ट्रीय संघर्ष शुरू करेगी। नेहरू जी और बोस जी ने मांग की कि इस समय को कम करके एक साल कर दिया जाए। ब्रिटिश सरकार ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू जी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष चुने गए। 26 जनवरी 1930 को लाहौर में जवाहरलाल नेहरू जी ने स्वतंत्र भारत का झंडा फहराया। गांधी जी ने भी 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन का आह्वान किया। आंदोलन सफल रहा और इसने ब्रिटिश सरकार को प्र, को प्रमुख राजनीतिक सुधारों की आवश्यकता को स्वीकार करने के लिए विवश कर दिया। नेहरू कांग्रेस के अध्यक्ष पद के लिए 1936 और 1937 में चुने गए थे। उन्हें 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गिरफ्तार भी किया गया और 1945 में छोड़ दिया गया। उन्नीस में भारत और पाकिस्तान की आज़ादी के समय उन्होंने ब्रिटिश सरकार के साथ हुई वार्ताओं में महत्वपूर्ण भागीदारी की। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को आज़ादी मिलने पर जब भावी प्रधानमंत्री के लिए कांग्रेस में मतदान शुरू हुआ, मतदान हुआ तो सरदार पटेल को सर्वाधिक मत मिले। उसके बाद सर्वाधिक मत आचार्य कृपलानी को मिले थे, किंतु गांधी जी के कहने पर सरदार पटेल और आचार्य कृपलानी ने अपना नाम वापस ले लिया और जवाहरलाल नेहरू जी को प्रधानमंत्री बनाया गया। इनका सम्मान देख लेते हैं दोस्तों। 1955 में नेहरू जी को देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से नवाजा गया। नेहरू जी की प्रसिद्ध रचनाएं।
इनकी चार प्रमुख रचनाएं हैं। First, the discovery of India, दूसरी हिंदुस्तान की कहानी, तीसरी पिता के पत्र, letters from father to his daughter in Hindi, fourth, चौथा देख लेते हैं ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री। ये इनकी चार प्रमुख रचनाएं थी जो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। अब अब अंत में इनकी मृत्यु देख लेते हैं। दिल्ली में 27 मई 1964 को जवाहरलाल नेहरू जी की मृत्यु दिल का दौरा पड़ने के कारण हुआ। तो दोस्तों, ये थी नेहरू जी का जीवन परिचय। इसमें कुछ बहुत सारी चीज़ें छूट गई हैं, आ, उसके लिए मुझे क्षमा कीजिएगा। बट अगर मेरी वीडियो फिर भी आप लोगों को अच्छी लगी, मैंने कोशिश की है उनका जो मेन मेन पार्ट था उसे कवर अप करने की, अगर कुछ छूट गया हो उसके लिए सॉरी। और प्लीज़ अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you for watching my video.